स्वस्थ भारत के आज के अंक में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार। मौसम का तो मिजाज ही होता है बदलने का, लेकिन बदलते मौसम के साथ हमारे शरीर में, हमारे स्वास्थ्य में भी बहुत सारे परिवर्तन देखे जाते हैं। फिर इस समय हम अनुभव कर रहे हैं कि मौसम में बदलाव सा हो रहा है, ठंड ने दस्तक देना शुरू किया है, कभी गर्मी लगती है, कभी ठंड लगती है। ऐसे में हमारे शरीर में कुछ ऐसे परिवर्तन होते हैं जिसके कारण बहुत सारी शारीरिक समस्याएँ भी होने लगती हैं। तो हम इस बदलते मौसम में और जो ठंड का मौसम आने वाला है, ऐसे में अपना ख्याल किस तरह से रखें और इस समय कौन-कौन सी बीमारियों के होने का खतरा रहता है, कैसे हम इनसे अपना बचाव कर सकते हैं, ये सारी बातें जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है और आप सबको जानना बहुत ज़रूरी है ताकि आप आने वाले मौसम का भी खूब आनंद ले सकें और अपने आप को स्वस्थ रख सकें। इन तमाम जानकारियों के साथ आज हमारे स्टूडियो में विशेषज्ञ के रूप में उपस्थित हैं डॉक्टर पंकज कुमार सिन्हा, जो कि एनेस्थेसिस्ट हैं और फिजिशियन हैं, सदर हॉस्पिटल रांची में कार्यरत हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत हमारे कार्यक्रम में।
जी, नमस्कार।
नमस्कार।
हाँ।
अ, सर, बदलते अ, मौसम का तो हर वक्त हम इसका प्रभाव जो है या दुष्प्रभाव दोनों अ, हम इसको झेलते रहते हैं।
जी।
कभी मौसम का आनंद आता है, कभी-कभी मौसम का दुष्प्रभाव भी शरीर पर पड़ता है।
जी।
ये जो मौसम है अभी, अ, कभी गर्मी हुई, फिर अ, बरसात का मौसम, फिर अभी थोड़ा कभी-कभी थोड़ी-थोड़ी ठंड भी महसूस होने लगी है। तो ऐसे में आमतौर पर अ, कुछ ना कुछ परेशानी हो रही है।
जी।
तो आप तो एक चिकित्सक हैं, डॉक्टर हैं, हर दिन मरीज देखते हैं। किस तरह के लोग अभी ज़्यादा आते हैं, किस-किस समस्याओं के होने का जो है वो खतरा ज़्यादा होता है इस वक्त?
जी, जैसा कि अभी आपने बताया कि अभी मौसम चेंज कर रहा है और बरसात से हम लोग जाड़े की तरफ जा रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो धीरे-धीरे ठंडे ठंडे का मौसम आएगा तो हम लोगों को अभी जो मौसम चेंज हो रहा है उसमें सबसे ज़्यादा जो हम लोग देख रहे हैं वो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस, सर्दी खांसी और जैसे एडल्ट्स में तो सर्दी खांसी होकर रह जाती है, लेकिन एक्सट्रीम्स ऑफ एज जो है जैसे बच्चों में और बूढ़ों में न्यूमोनिया तक जाने का खतरा रहता है, लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन भी हो जाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। अच्छा। हम्म, हम्म।
तो ये सबसे कॉमन अभी देखा जा रहा है जो अभी शुरुआत में है। कुछ इन्फेक्टिव डिजीजेज जो अभी बरसात के ख़त्म होते होते जो अभी तक अ, अभी चालू हैं, अभी जैसे डेंगू वगैरह है और अदर वायरल डिजीजेज हैं जो फीवर के साथ, बॉडी एक के साथ और अदर कॉम्प्लिकेशंस के साथ आ रहे हैं, तो वो सब अभी देखने को मिल रहे हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। हाँ, हाँ। जी।
लेकिन जैसे जैसे जाड़े का मौसम आएगा उसकी अन्य प्रॉब्लम्स जो हैं, अन्य बीमारियां जो हैं वो अभी शुरू हो जाएंगी।
हम्म, हम्म, हम्म। जी बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत सही आपने कहा। तो आपने जो रेस्पिरेटरी जो समस्याओं की बात की, आपने श्वसन संबंधी समस्या, तो इस इसमें मतलब कारण क्या होता है?
जी।
देखिए, मौसम जैसे-जैसे चेंज करता है तो हमारे बॉडी में एडैप्टेशंस जो है उसी अनुकूल होता जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन जब सडनली चेंज हुआ या धीरे-धीरे जो भी हुआ, बॉडी एडैप्टेशंस कुछ लोगों के पुअर होते हैं, कुछ लोगों का इम्यून सिस्टम पुअर होता है, तो वैसी स्थिति में या फिर वायरस का जो इन्फेक्शन होता है उनकी वजह से काफ़ी लोगों को ये प्रॉब्लम्स आ जाती हैं।
हाँ। हम्म। हाँ, हाँ, हाँ।
जैसे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस हो जाते हैं, कुछ लोगों को सोर थ्रोट होता है, कुछ लोगों को टॉन्सिलाइटिस होता है, कुछ लोगों को नीचे जो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस हैं वो भी आ जाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी।
और जो विशेषकर खास करके जो लोग एलर्जिक होते हैं, जैसे जो पहले से दमे की मरीज हैं या फिर ब्रोंकाइटिस का प्रॉब्लम है या इम्यून सिस्टम किसी वजह से पुअर है, जैसे डायबिटिक्स हैं और ये, उन लोगों को इन्फेक्शन होने का चांसेस ज़्यादा होता है।
हाँ, हाँ, हाँ। जी।
तो ऐसे चेंज, मौसम के चेंज में जो इम्यून पुअर होगा, जिनका इम्यून सिस्टम पुअर होगा, उनको ज़्यादा इफेक्ट होता
हम्म। बिल्कुल, बहुत सारे कारण हैं इसमें, लेकिन इम्यूनिटी भी एक बहुत बड़ी इसका जो है वो रीज़न है, कारण है।
है। जी, बहुत बढ़िया, बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। जी, जी।
तो बहुत ज़रूरी है कि हम जो अपना जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो हम बना कर रखें।
वो बना के रखें।
हम धीरे-धीरे हम उस पर भी आएंगे कि कैसे हम इन समस्याओं से बचे रह सकते हैं या ये सब इस तरह की समस्याएं हो जाएं तो फिर हम किस तरह से इलाज करें।
जी, जी। जी। जी।
तो पहले तो हम कारणों पर आए हैं सर, तो चूँकि रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो उस, उस पर ज़्यादा असर पड़ता है बदलते मौसम का, तो इससे संबंधित किस किस तरह की जो है समस्याएं हैं, अब उस पर हम लोग थोड़ा सा विस्तार से लोगों को बताएंगे ताकि लोग अच्छी तरह से समझ सकें और बचे रह सकें इन समस्याओं से।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी। जाड़े के मौसम में हवा जैसे जैसे ठंडी होती जाती है, मॉइस्चर का कंटेंट कम होता जाता है, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम का जो डिटेल्स में मैं नहीं जाऊंगा, जो मैकेनिज्म है वो थोड़ा सा रेस्पिरेटरी सिस्टम कंप्रोमाइज़ होने लगता है।
हाँ, हाँ, हाँ।
और वैसी स्थिति में अगर इन्फेक्शंस हो गए, उसी समय में कोई वायरस का इन्फेक्शन हो गया, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया किसी भी तरह का, या इम्यूनो कंप्रोमाइज पेशेंट में फंगल इन्फेक्शंस तक देखे जाते हैं, तो वैसा अगर हो गया तो वैसी स्थिति में जो है सोर थ्रोट जैसे प्रॉब्लम्स हो जाते हैं, पेशेंट को बुखार आने लगता है, गले में दर्द की शिकायत होती है, कुछ लोगों को टॉन्सिलाइटिस हो जाती है, टॉन्सिल्स इन्फ्लेम्ड हो जाते हैं, कुछ वो तो होना ही है, वो तो कॉमन ही है कि वो सर्दी में मोस्ट ऑफ the person जितने भी लोग हैं वो किसी न किसी समय में इससे सफ़र करते हैं, इससे पीड़ित होते हैं।
हाँ, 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 हाँ। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। हम्म, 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 हम्म। हाँ। हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल, सर्दी खांसी जुकाम, नाक बहना, ये सभी कॉमनली है। जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
लेकिन कुछ लोगों में जो ज़्यादा आगे चला जाता है, ये बीमारी ज़्यादा आगे की तरफ जाती है, तो उसमें tonsillitis, sore throat, fever, body ache और साथ साथ सांस लेने में भी तकलीफ हो जाती है, खांसी काफ़ी होने लगती है, कुछ लोगों को खखार आता है, कुछ लोगों को नहीं भी आता है, कुछ लोगों के खखार का रंग पीला हो जाने लगता है बहुत।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। अच्छा, अच्छा।
तो इस तरह के प्रॉब्लम्स होने लगते हैं, हाई फीवर्स आने लगते हैं।
हाँ।
तो ऐसी स्थिति को आने से पहले तो पहले आप जाड़े से बचाव कीजिए।
हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
सबसे पहले तो हम लोगों को वो कोशिश करना है कि बॉडी को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम वार्म रखें, ढके रखें और सडन चेंज ऑफ टेम्परेचर ना करें।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ, बिल्कुल।
जैसे कि हम रूम हीटर जला कर बैठे हुए हैं और बाहर निकल गए सडनली कोल्ड एटमॉस्फेयर में, तो एसी में बैठे हैं या फिर बाहर निकल गए तुरंत, तो ये चेंज ऑफ टेम्परेचर जो होगा सडन चेंज, तो बॉडी अडेप्ट नहीं कर पाता है, हमारे सिस्टम से अडेप्ट नहीं कर पाते हैं उस तरीके से।
हम्म, हम्म, हम्म। या फिर एसी में बैठे हैं और तुरंत निकल रहे हैं। जी। हुँ। बिल्कुल।
तो वैसी स्थिति में भी बॉडी रिएक्ट करता है या इन्फेक्शन से प्रोन हो जाता है बॉडी।
हुँ, हुँ।
तो इन सब चीज़ों को हम लोगों को अवॉइड करना चाहिए और अपने बॉडी को ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटेक्ट करके रखना चाहिए।
प्रोटेक्ट करके रखना है और ये बदलते मौसम में इसलिए ये सब सारी ज़- समस्याएँ जो हैं वो ज़्यादा होती हैं क्योंकि बहुत तरह के जो बदलाव हैं वो वातावरण में हो जाते हैं और उसके अनुकूल हमें भी अपने आप को अ, तैयार करना पड़ता है ताकि हम बदलते मौसम में अपने आप को ठीक रख सकें।
जी। जी, जी। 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 और जैसे जाड़े का मौसम आ रहा है, तो जाड़े के मौसम में सबसे पहले मैं ये बता देना चाहता हूँ कि बहुत सारे ऐसे फिजियोलॉजिकल चेंजेस भी होंगे बॉडी में।
हुँ। हुँ, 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 हुँ।
जैसे अ, बाहर का वातावरण ठंडा होगा तो हमारे स्किन से जो ठंडी हवा का कांटेक्ट होगा तो हमारी धमनियाँ सिकुड़ती हैं, जो बोलते हैं वैसो कंस्ट्रिक्शन होता है ठंडी हवा के प्रभाव में।
अच्छा।
उससे क्या होगा, ब्लड प्रेशर राइज करता है।
अच्छा।
तो ब्लड प्रेशर नॉर्मल जिनका है वो तो ठीक है, लेकिन जो वो प्रोन है, जो हाइपरटेंसिव है या माइल्डली हाइपरटेंसिव है, वो भी बहुत ज़्यादा उस समय में हाइपरटेंशन की शिकायत बढ़ जाती है। तो ऐसे कंडीशन में, और प्लस लोग पानी थोड़ा कम पीते हैं तो ब्लड की विस्कोसिटी बढ़ जाती है।
हुँ। हाँ, हाँ, हाँ।
तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि ब्लड प्रेशर एक तो बढ़ता जा रहा है और दूसरी बात है कि ब्लड की विस्कोसिटी बढ़ रही है, ऐसे में हार्ट अटैक का खतरा, ब्रेन स्ट्रोक का खतरा, ये सब जाड़े के मौसम में काफ़ी बढ़ जाता है, क्योंकि हम लोग जो हैं पानी उस हिसाब से नहीं पीते हैं ठंड होने के चलते, और प्लस जो प्रोटेक्शन बॉडी को फुल्ली कवर्ड रखना है वो नहीं रख करके बॉडी को एक्सपोज किया और ठंडे के लापरवाही नहीं करें हम लोग किसी भी तरह से, क्योंकि ये हाइपरटेंशन का प्रॉब्लम जो कि ये लीड कर सकता है ब्रेन स्ट्रोक में भी और हार्ट अटैक में भी वो हो सकता है।
हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। बिल्कुल। हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। हुँ। हाँ, हाँ। बिल्कुल, लापरवाही मतलब अ अ, अगर बरत हाँ जी। बिल्कुल, मतलब बहुत ज़्यादा दुष्प्रभाव जो है इसका अ, हो सकता है।
तो ये हम लोगों को ये विचार में रखना है कि ये जाड़े के मौसम आ रहे हैं तो जो लोग हाइपरटेंसिव हैं वो कम से कम अपने बॉडी को फुल्ली ढक के कवर करके बॉडी पार्ट्स को कम से कम एक्सपोज करें ठंडी हवा से, जिसके चलते वैसो कंस्ट्रिक्शन ना हो और उनका ब्लड प्रेशर, और अपनी ब्लड प्रेशर की दवा नियमित रूप से रेगुलर रूप से लेते रहें।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल। ये इस तरह की जो अ, समस्याएँ होती हैं हम हम हमें चाहिए कि इसको बढ़ने ना दें, नहीं तो गंभीर अवस्था इसको लेने के लिए लेने से पहले ही हमें अ, चिकित्सक के पास ज़रूर जाना चाहिए, जाँच और इलाज कराना चाहिए।
जी। जी। जी, जी, जी। जाना चाहिए ज़रूर। जो बराबर अपना ब्लड प्रेशर चेक करते रहें, बराबर अपना पल्स ऑक्सीमीटर, जिनको सर्दी खांसी बुखार हुआ वो पल्स ऑक्सीमीटर तो आजकल घर घर में अवेलेबल है, छोटे हुए फिंगर टिप पल्स ऑक्सीमीटर से।
बिल्कुल, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल और कोरोना पीरियड में तो हमने बहुत कुछ सीखा भी है।
हाँ, बहुत कुछ लोगों ने सीखा है, तो सबको मालूम ही है कि फिंगर टिप पल्स ऑक्सीमीटर अब आज बहुत सस्ते में यहाँ घर घर में उपलब्ध है।
अ, हाँ, हाँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो जिनको भी थोड़ी सी भी सांस की तकलीफ हो वो पल्स ऑक्सीमीटर से अपना पल्स और ऑक्सीजन सैचुरेशन चेक करते रहें।
पल्स रेट है। बिल्कुल, तो एक बार अ, लोगों को ये भी बता दें कि कितना अ अ, जो सैचुरेशन पॉइंट जो हम जिसकी बात करते हैं अ, हाँ।
और जी हाँ, नॉर्मल जो है, नॉर्मल यंग पेशेंट्स में 95 टू 100 नॉर्मल है सैचुरेशन का, ऑक्सीजन सैचुरेशन SpO2 जिसको हम लोग बोलते हैं, 95 टू 100 का रेंज नॉर्मल है।
हुँ। हुँ, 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 हुँ। हाँ।
अगर 95 से कम होता है, ब्रेथलेसनेस का प्रॉब्लम है और पहले से कोई और डिसीज़ नहीं है लंग की, तो इमीडिएटली डॉक्टर से कंसल्ट करें कि हाँ हमारा सैचुरेशन लो हो रहा है, ब्रेथलेसनेस हो रही है, सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, चेस्ट में हेवीनेस हो रही है, तो इन सारे कंडीशंस में तुरंत रिपोर्ट करें डॉक्टर से।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल, ये तो अ, चेस्ट वाली बात हो गई और ऐसे भी लोग जैसे थोड़ी अगर लापरवाही बरतते हैं अ, थ थोड़ी-सी सर्दी-खाँसी हुई तो अपने आप से कोई दवा ले लिया या फिर अ, प्रिकॉशन नहीं लेना, तो ऐसे लोगों को आप क्या सलाह देंगे?
हम्म। जी। जी। जी नहीं।
कितनी दिन कितने दिन तक या कितने समय तक हम वेट करें अ, या हम तुरंत जाएँ, क्या करना है?
देखिए नहीं नहीं, वेट तो वेट तो देखिए वेट तो कभी भी नहीं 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 जी जी जी, ये गलती होती है लोगों से।
या फिर ऐसे ही दवा ले लेनी है कोई भी, जैसे आमतौर पर लोग लेते हैं? जी।
क्या होता है ना कि कोई भी दवा जो पहले सुना है, किसी से सुन लिया या किसी फार्मासिस्ट से पूछ लिया या कुछ भी दुकान से पूछ करके कोई भी दवा ले ली या किसी ने लिया है, हाँ, तो सबके लिए एक ही दवा उपयुक्त नहीं होती है।
हुँ। या घर में एक सदस्य को अगर डॉक्टर ने लिखा है तो वो सारे सदस्य उसको लेते हैं। जी।
बहुत सी चीज़ों को देखना पड़ता है दवा देते समय कि मरीज़ की क्या स्थिति है, उनका एज क्या है, बॉडी वेट क्या है, उनके और कोई अदर डिजीज़ेज़ हैं कि नहीं हैं, उनके बैकग्राउंड में और क्या प्रॉब्लम्स है, इन सारी चीज़ों को देखते हुए डॉक्टर दवा देते हैं।
हुँ, हुँ।
तो ऐसी स्थिति में किसी दूसरे की दवा जो ली गई है उसको आप रिपीट कर दें तो उससे काफ़ी हानि हो सकता है, नुकसान हो सकता है। इसलिए हमेशा जब भी कोई प्रॉब्लम हो तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करें, तुरंत, और जो आपके लिए अप्रोप्रिएट मेडिसिन है वो स्टार्ट करें आपकी डिजीज़ के हिसाब से। तो मैं लोगों को यही संदेश देना चाहूँगा कि नेग्लेक्ट ना करें। जैसे थोड़ा मोड़ा सर्दी खांसी हुआ, लोग कहते हैं ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, और यही कॉम्प्लिकेट करते करते वो सीवियर न्यूमोनिया का फेज चला आता है और वो काफ़ी ये हो जाता है, भयानक हो जाता है।
हाँ, हाँ, हाँ।
ठीक है, छोटी मोटी सर्दी खांसी है, शुरू में ही ट्रीट कर लेंगे, वो दब जाएगी, ख़त्म हो जाएगी।
बिल्कुल।
तो अच्छी बात है कि हम शुरू में ही उसको स्टार्ट कर दें।
हुँ, हुँ। और शुरुआत में ही अगर हम अ, ठीक रहना चाहते हैं तो कुछ प्रिकॉशनली जो अ, गर्म पानी पीने या जो अ, गार्गल वगैरह की आप लोग सलाह देते हैं, वो हम कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। जी। हाँ, वो जो है देखिए घरेलू नुस्खे तो हमारे शुरू से बहुत ही उत्तम रहे हैं।
अ, जी।
घरेलू नुस्खे जो हमारी नानी दादी के समय से चले आ रहे हैं, तुलसी का काढ़ा पीना और वो सब, वो जो घरेलू नुस्खे हैं वो सब अपने अपनाते रहिए।
वो वो सब हाँ, लेकिन डॉक्टर स हाँ।
जो सुसुम पानी है वो जो थोड़ा बोलते हैं जो हल्का गर्म पानी, वो पीते रहें।
हुँ।
अब बहुत ही हॉट वाटर भी पीना हानिकारक है और बहुत ही कोल्ड वाटर पीना हानिकारक है। जस्ट ठंडक कम करके जो गुनगुना पानी होता है उसको ग्रहण करें तो वो ज़्यादा पूरे जाड़े के मौसम में वो ग्रहण करें।
हुँ, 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 हुँ।
नहाते समय भी ये ध्यान रखें कि बहुत ही कोल्ड वाटर या बहुत ही हॉट वाटर से स्नान नहीं करें।
नहीं नहाना है। जी।
जो एक नॉर्मल टेम्परेचर पर, बॉडी टेम्परेचर पर हो, उसी पानी से स्नान करें।
हुँ, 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 हुँ।
उससे क्या होता है कि जब हम बहुत कोल्ड वाटर से स्नान करते हैं, वैसी स्थिति में भी जैसा मैंने बताया वैसो कंस्ट्रिक्शन होता है पूरे बॉडी के जो सरफेस से जो धमनियाँ सिकुड़ती हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। बिल्कुल अ, धमनियाँ जमने लगती हैं। जी। हुँ।
और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि ये धमनियाँ जमने से मैं बता रहा हूँ कि कुछ लोगों को क्या होता है जाड़े के मौसम में, जब जाड़ा का मौसम पीक पर रहता है, कुछ लोगों को फिंगर्स एंड टोज़ में, जो पैर की उंगलियाँ और हाथ की उंगलियाँ हैं, उनमें खून जमने लगता है।
अच्छा।
तो उससे क्या होता है, उंगलियाँ नीली पड़ जाती हैं, मोटी हो जाती हैं और दर्द और खुजली होने लगती है उसमें ठंड के कारण।
ठंड के कारण। अच्छा।
वो, वो जो उसकी वजह से क्या होता है कि वो काफ़ी पेनफुल होता है कभी-कभी और वो बहुत खुजली भी होती है उसमें।
बिल्कुल। अच्छा, अच्छा।
लोग क्या करते हैं उसको गर्म पानी से पूरी तरह सेक देते हैं। वैसी स्थिति भी बहुत गर्म पानी से नहीं सेकिए, हल्के गुनगुने पानी से सेक सकते हैं आप आराम के लिए और उसके लिए इमीडिएटली दवा लें, अपने डॉक्टर से दिखा के इमीडिएटली दवा लें।
हुँ। अच्छा।
कभी-कभी ऐसा होता है कि उंगलियाँ कुछ डायबिटिक पर्सन्स में उंगलियाँ काटने की भी ज़रूरत पड़ जाती हैं वैसी स्थिति में, वैसी स्थिति में उंगलियाँ काटना पड़ जाता है।
ऐसी स्थिति में।
तो अपने को उन सब चीज़ों से बचाने के लिए हमेशा गर्म मोज़ा जो है वो पहन के रखें, कॉटन कपड़ा पहन के उसके ऊपर से वूलन कपड़ा पहने, डायरेक्ट वूलन नहीं पहने, कॉटन पहन के उसके ऊपर से वूलन पहने।
हुँ, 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 हुँ। वूलन हाँ, बिल्कुल। जी, बहुत लोग इनर जो है वो वूलन पहनते हैं।
हाँ, हाँ, नहीं तो डायरेक्ट वूलन कभी बॉडी को कॉन्टैक्ट नहीं दें, पहले कॉटन से कॉन्टैक्ट दें, उसके ऊपर से वूलन पहने, तो ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होगा स्किन के लिए और बॉडी के लिए।
ये हाँ, हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, ये बहुत अच्छी बात आपने बताई है सर।
जी।
और और भी जो आपने शुरू में अ, ज़िक्र किया था एलर्जी अ, एलर्जी के कारण भी इस वक़्त जो है वो बहुत सारी समस्याएँ होती हैं।
एलर्जी, जी हाँ। जी, तो इससे क्या होता है अभी क्या होगा जैसे जाड़े के मौसम में कुछ लोगों का जो लोग आपने सुना होगा कि बूढ़े लोग जो होते थे दमा उनका उभर गया बोलते थे जाड़े के दिनों में।
हाँ। हाँ, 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 जी।
तो ये क्या होता है कि एलर्जिक प्रोसेस और जो ठंड की वजह से जो होता है बॉडी का जो एडेप्टेशन पुअर होने की वजह से जो पहले से प्रोन है इस बीमारी के या पहले से उनको ये बीमारी है, दमा है, ब्रोंकाइटिस है, एम्फाइसीमा है, कुछ इस तरह की बीमारियाँ हैं, तो वो क्या होता है कि वो फ्लेयर अप कर जाते हैं जाड़े के मौसम में।
अच्छा।
तो वैसी स्थिति में कभी भी नेग्लेक्ट ना करें, अपनी दवाइयाँ जो ले रहे हैं वो तो लेते ही रहें और थोड़ा-सा भी एग्रावेशन लगे आपको, थोड़ा-सा भी लगे कि हमारे सांस लेने में दिक्कत हो रही है या खांसी हमें स्टार्ट हो रहा है और जो रेगुलर पेशेंट हैं दमा के उनको तो हल्की-फुल्की खांसी रहती ही है, लेकिन अगर उनकी खांसी बढ़ रही है या ब्रेथलेसनेस उनका सांस लेने में तकलीफ बढ़ रही है, छाती में हैवीपन भारीपन जो है वो बढ़ रहा है, तो वैसी स्थिति में वो तुरंत इमीडिएटली अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें ताकि तुरंत उनको ब्रोंकोडायलेटर्स और अदर ड्रग्स और एंटी एलर्जिक्स और एंटीबायोटिक्स मिल जाएँ इमीडिएटली ताकि वो उसी स्टेज पर रुक जाए।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। जी। हाँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
नहीं तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि बढ़ते-बढ़ते वो वेंटिलेटर तक की नौबत आ जाती है वैसे पेशेंट्स में जो इसके लिए प्रोन है।
अच्छा।
तो बहुत ही सावधान रहने की जी, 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 बहुत ज़्यादा देखा जाता है कि एज़्मेटिक पेशेंट्स और जो जिनका ब्रोंकाइटिस या एम्फाइसीमा है वो प्रेसिपिटेट करता है जाड़े के मौसम में।
अच्छा, और ये बदलते मौसम में बहुत ज़्यादा अक्सर ये होता है। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल।
तो बहुत ही सावधानी रखने की ज़रूरत है।
बिल्कुल, तो एक तो एलर्जी से अ, ये हुआ और एलर्जी के कारण और कौन-कौन सी समस्याएँ हो सकती हैं या अधिकतर किन-किन चीज़ों से एलर्जी जो है वो देखी जाती है?
जी। देखिए, एलर्जी तो एक कॉमन प्रोसेस है जो इस मौसम में बढ़ सकती है, लेकिन एलर्जी तो कई अनगिनत चीज़ों से हो सकती है।
हुँ, हुँ, हुँ।
डस्ट से लेकर के सिंपल पॉलन ग्रेन्स, डस्ट से लेके कुछ लोगों को खाने-पीने की चीज़ें, सब्जियों से भी एलर्जी होती है, दूध से एलर्जी होती है, तो कपड़े से एलर्जी होती है, तो एलर्जी कई तरह की अनगिनत तरीके की हो सकती है।
हुँ, हुँ, हुँ। हाँ। अच्छा, वो पर्सन To person vary करता है, तो इसका पता कैसे लगता है?
person to person vary करते हैं उसके लिए उसके लिए एलर्जिक टेस्ट हम लोग करते हैं। वो कुछ एलर्जिक टेस्ट होते हैं जो उन सब चीज़ों से वो एलर्जिक रिस्पॉन्स देखते हैं हम कि बॉडी में कौन सा चीज़ एलर्जन की तरह काम कर रहा है और कौन कौन बॉडी किसकी बॉडी किस एलर्जन के प्रति सेंसिटिव है।
हुँ, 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 हुँ।
तो वो एलर्जिक टेस्ट होता है हमारा।
हुँ।
और उन सब उस एलर्जिक टेस्ट के आधार पर हम उन सब चीज़ों से दूर रहने के लिए कहते हैं उन पेशेंट्स को।
हुँ।
लेकिन ऐसा संभव नहीं हो पाता क्योंकि डे टू डे एक्टिविटी में बहुत सी ऐसी अनअवॉइडेबल चीज़ें हैं जिनको हम नहीं धूल कण को आप नहीं अवॉइड कर सकते। किसी न किसी तरीके से वो आपके सांस की नली में जाएगा ही जाए।
हुँ, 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 हुँ। बिल्कुल।
तो वैसी स्थिति में कुछ दवाएँ हैं जो हम लोग प्रिस्क्राइब करते हैं जिसके चलते उनका जो एलर्जिक प्रोसेस है जो वो थोड़ा सा दबा रहता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उसके लिए भी ज़रूरी है कि वो नियमित चेकअप कराते रहें वैसे पेशेंट्स अपने डॉक्टर के कांटेक्ट में बराबर रहें और काफ़ी थोड़ा सा भी थोड़ा उनको परिवर्तन नज़र आए अपने सांस की इसमें बिहेवियर में, सांस के पैटर्न में, तुरंत इमीडिएटली कांटेक्ट करें।
हाँ, हाँ। बिल्कुल और एलर्जी अ, ज किस चीज़ से हमें एलर्जी है वो खुद ही पता करना पड़ेगा अ, और एलर्जी टेस्ट भी होता है।
वो पता कर लें, पता खुद तो पता चल ही जाता है, कुछ चीज़ों कुछ चीज़ें जो बराबर हम एक्सपोज़र में आने के बाद फ़ील करते हैं कि ऐसा एक्सपोज़र धुएँ के एक्सपोज़र में हम आए तो ऐसा हो गया, या चूने के एक्सपोज़र में आए, पेंट्स के एक्सपोज़र में आए तो ऐसा हो गया।
जी, हुँ। हाँ। जी, जी, जी।
तो वैसी चीज़ें तो कुछ जो कॉमन यूज़ में है वो तो पता चल जाती हैं, लेकिन बहुत सी चीज़ें नहीं पता चलती हैं जो हम लोग इग्नोर कर जाते हैं और वैसा जब कॉम्प्लिकेशंस होता है तो हमको समझ में आता है कुछ वैसा हो गया।
हुँ, हुँ, हुँ। कुछ हुआ।
तो वैसी चीज़ें हम एलर्जिक टेस्ट से पता कर लेते हैं कि वो जो एलर्जन कौन सा एलर्जन आपको जा सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रहा है वो पता चल जाता है।
बिल्कुल। हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल। अगर बदलते मौसम में हम बात करें तो कुछ खान-पान की भी बात करेंगे। अ, पाचन संबंधी भी क्या अ, समस्याएँ होती हैं इस बदलते मौसम के साथ या फिर जो ठंड का मौसम आने वाला है तो खान-पान में किस तरह का हम बदलाव करें?
जी हाँ। जी, जी, जी। जी। जी, जी।
कौन-कौन सी समस्या होती है?
देखिए, जाड़े के मौसम में एक तो हम लोग पानी कम पीते हैं। सबसे ज़्यादा ये होती है कि पानी प्यास कम लगती है, पानी कम पिया तो उससे बहुत ज़्यादा बॉडी जो है थोड़ा विस्कोसिटी ब्लड की बढ़ जाती है।
हुँ। जी, जी।
तो इसकी वजह से भी अदर कॉम्प्लिकेशंस जो होते हैं, जो बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में ब्लड सप्लाई की कमी और उसकी वजह से जो अदर कॉम्प्लिकेशन जो मैंने पहले चर्चा किया, तो वो सब प्रॉब्लम्स होते हैं।
हाँ, हाँ। जी, जी।
तो पानी अच्छी तरह पिएँ, गुनगुना पानी पिएँ, प्रॉपरली अपने को हाइड्रेटेड रखें।
हुँ, हुँ, हुँ।
दूसरी बात है कि हम अपने बॉडी को पूरी तरह से प्रोटेक्टेड रखें और सडन चेंज ऑफ टेम्परेचर ना करें।
हुँ।
जैसे रूम को पूरा हॉट रखा, सडनली बाहर निकल गए या गर्म पानी से नहा के तुरंत बाहर निकल गए, कपड़ा नहीं पहना ठीक से, तो वो सब सारी चीज़ें जो है हम अवॉइड करें।
हुँ, हुँ, हुँ।
और जो खान पान की बात आपने कही, तो खान पान में ऐसी चीज़ें हों जो गरिष्ठ ना हो।
हाँ। हाँ।
गरिष्ठ भोजन करने से क्या होगा कि हमारी जो एक्टिविटीज़ है थोड़ा सा सर्दी की वजह से हम थोड़ा एक्टिविटीज़ कम हो जाती हैं हमारी, तो उसकी वजह से क्या होगा कि गरिष्ठ भोजन जो है पचेंगे नहीं ठीक से और हमारी क्षुधा मंदता भी हो जाती है उस समय, जिसको बोलते हैं हिंदी में ही मैं बताना चाहूँगा कि भूख की कमी हो जाती है थोड़ी, जाड़े के मौसम में थोड़ा जो ये पाचन शक्ति थोड़ी कमज़ोर होने लगती है।
हुँ, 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 हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। भूख। हुँ। अच्छा, हुँ।
तो वैसी स्थिति में हम थोड़ा कम कम खाएँ, कम मात्रा में खाएँ, सुपाच्य भोजन लें और थोड़ा प्रोटीन डाइट ज़्यादा लें।
हुँ।
जाड़े के मौसम में थोड़ा प्रोटीन डाइट ज़्यादा लेना चाहिए।
हुँ, हुँ, हुँ। तो ये ये जो मौसम जो अ अ, बदल रहा है इसमें बहुत सारे अ, परिवर्तन होते हैं और साथ-साथ हमें बहुत ज़रूरत है कि हम अपने शरीर को हमें कैसे ठीक रखना है, इस पर हमें अ, काम करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अ, बहुत थोड़ा-सा समय है सर, अगर चलते-चलते आप आने वाले दिनों में जो ठंड का मौसम आ रहा है अ, बस 1 से डेढ़ मिनट का समय है हमारे पास में, तो आने वाला जो अभी ठंड का मौसम अभी बहुत अ, ज़ोरों से ठंड पड़ने वाली है तो कुछ ही दिनों में, तो आप लोगों को क्या सलाह देंगे, स ख़ास करके जो छोटे बच्चे हैं, जो वृद्धजन हैं, उनको क्या सलाह देना चाहेंगे?
हम्म। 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 जी हाँ। और वृद्धजन को मैं एक बात और बताना चाहूँगा कि जॉइंट पेन्स जो है इस मौसम में काफ़ी एग्रवेट होते हैं, तो अपने को अच्छी तरह से प्रोटेक्ट करके रखें, भारी चीज़ नहीं उठाएँ और जाड़े के जो मौसम है उस मौसम में ज़्यादा बाहर ज़्यादा देर तक एक्सट्रीम टेम्परेचर्स, ताकि हाइपोथर्मिया नहीं हो।
हुँ। हुँ।
बच्चों में भी हाइपोथर्मिया होती है और बड़े बूढ़ों में भी हाइपोथर्मिया का प्रॉब्लम हो जाता है, सडन बॉडी टेम्परेचर लो हो जाता है।
हाँ, हाँ, हाँ। जी, जी, जी। हुँ। हुँ।
तो इसलिए जल्दी में मैं बताना चाहूँगा कि बच्चों को और बूढ़ों को एक्सट्रीम्स ऑफ एजेस में टेम्परेचर चेंजेस को अवॉइड करें, जितना ज़्यादा अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकें, कवर कर सकें, एक्सट्रीम कोल्ड कंडीशन में जाने से या एक्सट्रीम हॉट में जाने से बचें और जितना कोशिश हो एक नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने की कोशिश करें।
हाँ, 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 हाँ। हुँ। बिल्कुल, तो मौसम को अ, ध्यान में रखते हुए अ अ, चाहे बच्चे हों, युवा हों या वृद्धजन हों, उनको मौसम के हिसाब से बिल्कुल अपने आप को तैयार करना है ताकि जो आने कोई भी मौसम हो, badltemausam में ही नहीं, आने वाला जो मौसम है, ठंड का मौसम, उसमें भी हम सभी स्वस्थ रहें और मौसम का खूब आनंद लें और बिल्कुल ठीक रहें।
जी। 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 जी।
और अभी फेस्टिव अ, सीज़न चल रहा है, पर्व त्योहारों का मौसम है, तो पर्व त्योहारों में भी हम अ, ज़रूर अ, आनंद मनाएँ, अच्छा भोजन करें, लेकिन जो आपने कहा गरिष्ठ भोजन और तला भुना, उससे थोड़े बचे रहें, पौष्टिक भोजन, संतुलित भोजन लें, तो हम बिल्कुल अ, ठीक रहेंगे, चाहे कोई भी मौसम हो।
जी, जी। आनंद ले सकें हम। हम्म, हम्म। न करें। जी।
तो सर आपने बहुत ही अ, कीमती वक्त हमें दिया है, बहुत अच्छी जानकारियाँ आपके माध्यम से लोगों तक पहुँची हैं, आपका हम बहुत-बहुत धन्यवाद करते हैं।
धन्यवाद, नमस्कार।
नमस्कार। और आप सभी दर्शकों को भी बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।